जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। दोस्तों, भगवान महादेव को देवों के देव कहा जाता है। कोई भी विपत्ति या कष्ट होने पर भगवान भोलेनाथ की पूजा अर्चना की जाती है तो समस्त कष्टों से छुटकारा मिल जाता है। ऐसा माना जाता है कि भगवान शिव को प्रसन्न करना बहुत ही आसान है, इसलिए भगवान शिव भक्त से प्रसन्न होकर उनकी मनोकामनाएं भी पूरी कर देते हैं। किंतु भोलेनाथ जितनी जल्दी प्रसन्न होते हैं, क्रोध आने पर उन्हें मनाना उतना ही मुश्किल काम है। क्रोध आने पर भोलेनाथ तांडव करने लगते हैं। उनके तांडव से सभी देवतागण भी घबरा जाते हैं। पुराणों के अनुसार भगवान शिव को प्रसन्न करना हो तो उनके शिवलिंग पर भांग धतूरा, दूध, चंदन, बेलपत्र और भस्म चढ़ाया जाता है। किंतु इसके साथ ही शिव पुराण में कुछ ऐसी चीज़ों का उल्लेख भी है जिनको शिवलिंग पर नहीं चढ़ाना चाहिए। यदि इन चीज़ों को शिवलिंग पर चढ़ाया जाता है तो इससे भगवान शिव रुष्ट हो जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि शिवलिंग पर किन चीज़ों को नहीं चढ़ाना चाहिए। ऐसे सात चीज़ों का हम वर्णन करेंगे जिन्हें भूल कर भी महाशिवरात्रि पर आप शिवलिंग पर नहीं चढ़ाएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। सबसे पहली चीज़ सबसे पहली चीज़ है जो शिवलिंग पर नहीं चढ़ाई जाती है वो है तुलसी। शिवलिंग पर तुलसी पत्र नहीं चढ़ाई जाती। दूसरी चीज़ है कुमकुम। भगवान शिव को विध्वंसक के रूप में जाना जाता है। भगवान शिव को क्रोध आने पर वे संपूर्ण विनाश कर देते हैं और चूंकि सिंदूर या कुमकुम को हिंदू महिलाएं अपनी मांग में लगाती है, इसके पीछे यह धारणा है कि सिंदूर या कुमकुम लगाने से पति की उम्र लंबी होती है, इसलिए शिवलिंग पर कुमकुम नहीं चढ़ाया जाता है। हल्दी, भगवान शिव के शिवलिंग पर हल्दी भी कभी नहीं चढ़ाई जाती है, क्योंकि हल्दी महिलाओं की सुंदरता को बढ़ाने के लिए उपयोग होती है और शिवलिंग भगवान शिव का प्रतीक है, अतः हल्दी को शिव जी पर नहीं चढ़ाया जाता है। केतकी के फूल, केतकी के फूल शिव जी पर नहीं चढ़ाए जाते हैं। नारियल पानी, शिवजी की पूजा नारियल से होती है, किंतु नारियल पानी से नहीं। भगवान शिव को पूरा नारियल अर्पण किया जा सकता है। शिवजी को नारियल चढ़ाते समय उसे कभी भी फोड़ते नहीं हैं, क्योंकि शिवलिंग पर चढ़ाई जाने वाली सारी चीज़ें निर्मल होनी चाहिए, अर्थात जिसका सेवन नहीं किया जाए। नारियल पानी अथवा नारियल फोड़ने पर उसे देवताओं को चढ़ाने जाने के बाद प्रसाद के रूप में ग्रहण किया जाता है, इसलिए शिवलिंग पर नारियल पानी नहीं चढ़ाया जाता है।
खंडित चावल, इसे शिवलिंग पर कभी नहीं चढ़ाना चाहिए। चावल अक्षत होता है, इसलिए इसके टूटे हुए भाग को अशुद्ध माना जाता है। यही कारण है कि शिवलिंग पर टूटे हुए चावल नहीं चढ़ाने चाहिए। शंख का जल, शिवलिंग पर शंख से जल अर्पित करना निषेध माना गया है, क्योंकि शास्त्रीय मान्यताओं के अनुसार भगवान शिव ने शंखचूड़ नामक राक्षस का वध किया था। शंख को उसी असुर का प्रतीक माना जाता है जो भगवान का भक्त था, इसलिए शंख से विष्णु जी की पूजा बहुत अच्छी मानी जाती है, न कि शिव जी की। तो दोस्तों, आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.